Hello everyone, welcome back to my YouTube channel IELTS with MK. I hope guys आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस आज मैं आप लोगों को बताऊंगी रीडिंग के बारे में, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो स्टूडेंट हैं उनको जो मेन प्रॉब्लम आती है वो रीडिंग में ही आती है। डिफरेंट टाइप्स की प्रॉब्लम आती है, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी एक टाइप जिसको कि आप without translation कर सकते हो। देखो, आप लोग हार्ड वर्क करते हो लेकिन फिर भी आपका टाइम मैनेज नहीं होता है, फिर भी आपके जो स्कोर है वो पाँच साढ़े पाँच के रहते हैं, तो आप एक बार इस टेक्निक को फॉलो करके देखना, टाइम मैनेजमेंट भी होगा, क्योंकि हार्ड वर्क नहीं इंपॉर्टेंट होता है, स्मार्ट वर्क भी इंपॉर्टेंट होता है। सो स्मार्ट वर्क किया करो, स्मार्ट वर्क ऐड करते हैं तो हमें बहुत ही अच्छे रिजल्ट उसके मिलना शुरू हो जाते हैं। जैसे कि आज का जो हमारा रीडिंग का टॉपिक है, आप उसको रीड आउट कर सकते हो, स्पेस टेक्नोलॉजी इन एशिया। चाहे इसके बारे में आपने पहले पढ़ा हो चाहे ना पढ़ा हो, लेकिन फिर भी आप इसको solve कर सकते हो। वो कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगी। ओके, सो देखो, टॉपिक चाहे अनफैमिलियर हो चाहे आपसे फैमिलियर हो, लेकिन अगर आपको टिप्स इम्प्लीमेंट करनी आती है तो आप डेफिनेटली कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग वर्ड बहुत सारे इसमें यूज़ होंगे, आपको पता होगा नहीं पता होगा कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हम इसको फिर भी solve करेंगे। सो, देखते हैं। सो, कौन से क्वेश्चन आज मैं आपको करके बताऊंगी 33 टू 36। सो मैंने पैसेज 3 को ही पिक किया है, जिसको कि आप लोग समझते हो बहुत डिफिकल्ट होता है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है। ठीक है, अगर आपको टिप्स आती हैं तो आप डेफिनेटली कर सकते हो। सो, देखो, चार क्वेश्चन है हमारे पास। ठीक है, जब भी आपको ये वाली आएगी, ये कौन सी टाइप है, मैचिंग है ये। ठीक है, जब भी आपको ये टाइप आएगी तो आपने सबसे पहला काम क्या करना है, क्वेश्चंस को काउंट करना है। सो क्वेश्चंस को काउंट करो, 1 2 3 4, 4 क्वेश्चंस है हमारे पास। ऑप्शंस कितने हैं, सिक्स हमारे पास ऑप्शंस हैं। अब हमें क्या चीज़ पता लगी है कि इसमें से हमारे पास 2 ऑप्शंस है जो कि सिर्फ हमें कंफ्यूज करने के लिए दिए हुए हैं, क्योंकि, क्योंकि जिसका हमने आंसर देना है वो सिर्फ 4 है, लेकिन ऑप्शन हमारे पास 6 है, तो 2 ऑप्शन इसमें एक्स्ट्रा है। साइड में ज़रूर लिखना है कितनी एक्स्ट्रा है, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया 2 एक्स्ट्रा है इसमें। ठीक है, अब ये वाली टाइप मैं आपको करवाने जा रही हूँ स्मार्ट वर्क की तरह कि किस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। यही मैंने अपने ऑनलाइन क्लास में भी करवाई है, सो इसी वजह से मैं आप लोगों के साथ भी डिस्कस करती हूँ। सबसे पहले हमने काउंटिंग कर ली, एक्स्ट्रा वगैरह देख लिया, अभी कितने एक्स्ट्रा है, क्या क्या चीज़ इसमें है। ठीक है, अब क्या करना, क्वेश्चंस को रीड आउट नहीं करना है, करना क्या है, क्वेश्चंस में से कीवर्ड को पिक करना है। जितने भी क्वेश्चंस हैं उनके कीवर्ड को पिक करो। देख सकते हो भी फोर के फोर क्वेश्चंस में से जितने भी कीवर्ड्स मुझे मिले हैं, यूनिक वर्ड जो मिले हैं, ठीक है, जो लेंथी वर्ड मुझे मिले हैं वो मेरे कीवर्ड्स होंगे, ठीक है। अब मैंने इनको पीछे फाइंड आउट करना है, मैंने कुछ भी ऑप्शंस वगैरह को पहले रीड आउट नहीं किया। जैसे मैं आपको बता रही हूँ, एक बार ट्राई करके देखना, बहुत अच्छे से समझ में आएगा आपको। आपको विदाउट कोचिंग भी आप इसको कर सकते हो क्लियर, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने जितने भी मुझे कीवर्ड्स मिले हैं मैंने उसको इस तरीके से सर्कल कर लिया उनके ऊपर। आपने भी ऐसे करना है, ठीक है। सो, अब हम लोग क्या है, ये जो ऑप्शंस है इसमें से मैंने कीवर्ड्स को मार्क किया है, जैसे कि crop, unapproachable areas, rapid expansion, space technology, non technical factor, satellite equipment, natural disasters, ठीक है। अब हम इसको जस्ट स्कैन करेंगे, जिसमें इस, इसकी बात मिल जाएगी वो हमारा एक्यूरेट आंसर है, वो आ जाएगा। सो वन बाय वन देखते हैं जो हमने कीवर्ड्स पैसेज में मार्क किए हैं। मैं यहाँ पर आई तो मुझे रैपिड एक्सपेंशन ये लिखा हुआ मिल गया, एशिया भी मिला, स्पेस भी मिला। अब मैं देखती हूँ कि ये किस ऑप्शन के साथ मैच होते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये ऑप्शन सी के साथ मैच हो रहे हैं, क्योंकि हमने रैपिड एक्सपेंशन भी पढ़ा, स्पेस भी पढ़ा और एशिया भी पढ़ा, ठीक है। तो हमारा आंसर आ गया इसका, वो है सी, ठीक है। इस तरीके से करना। अब दूसरे देखते हैं कौन कौन से बचे हैं। जो आपका हो जाता है ना उसको आपने कट, जैसे ये वाला ऑप्शन मेरा हो गया तो मैंने इसको अच्छे से कट कर दिया है ताकि मुझे एलिमिनेट करने में कोई दिक्कत ना आए। अब देखते हैं crops, unapproachable areas, non technical factors, satellite equipment, disaster. तो जब मैं यहाँ पर आई तो आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे क्या मिला, नॉन टेक्निकल फैक्टर्स लिखा हुआ मिला। कोई भी talk natural disaster, commercial, crops इसके साथ रिलेटेड नहीं मिली। कौन सा वर्ड मिला मुझे, नॉन टेक्निकल वर्ड मिला। अब देखते हैं ये किसके साथ मैच होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो नॉन टेक्निकल फैक्टर्स है वो हमें डी में गिवन है, तो हमारा सेकंड का आंसर आ जाएगा वो है डी। इसको भी मैंने कट कर दिया। अब हम देखते हैं satellite equipment, commercial, natural disaster, unapproachable areas, crops, किसकी बात हमें मिलती है, ठीक है। जिसकी बात मिलेगी वो हमारा एक्यूरेट आंसर आ जाएगा, लेकिन दो फालतू भी हैं इसमें, वो भी चीज़ हमने रिमेंबर रखनी है। तो देखते हैं। सो, जब मैं यहाँ पर आई तो मुझे ये कमर्शियल लिखा हुआ मिला, ठीक है, कमर्शियल मुझे यहाँ पे लिखा हुआ मिला। इक्विपमेंट की जगह पर मैकेनिज्म मुझे लिखा हुआ मिला। अब देखते हैं ये किसके साथ मैच होता है। इसमें मुझे कोई भी जो टॉक है वो क्रॉप्स के रिगार्डिंग, ठीक है, नेचुरल डिज़ास्टर के रिगार्डिंग कुछ भी नहीं मिली है, ठीक है। किसकी बात मिली है मुझे, मैकेनिज्म एंड कमर्शियल की बात मिली है। तो देखते हैं ना मुझे वहाँ पे क्रॉप्स मिला, ना ही अनअप्रोचेबल एरियाज मिला, ना ही नेचुरल डिज़ास्टर की बात मिली। सो, क्या मिला हमें? कमर्शियल सैटेलाइट इक्विपमेंट। सो इसकी बात मुझे वहाँ पे लिखी हुई मिली है। कमर्शियल भी मिला, सैटेलाइट भी मिला और इक्विपमेंट की जगह पर मैकेनिज्म मुझे दिख गया। ठीक है, तो इसका जो आंसर है थर्ड का वो आ जाएगा हमारा ई। अब इसको भी मैंने कट कर दिया। अब मेरे पास सिर्फ थर्टी सिक्स क्वेश्चन बचा है और ऑप्शन मेरे पास तीन है। ठीक है, अब हम देखते हैं उसमें हमें क्रॉप्स की बात मिलती है, अनअप्रोचेबल एरियाज़ की बात मिलती है, या फिर नेचुरल डिजास्टर्स, एनवायरनमेंट के रिगार्डिंग कोई वर्ड मिलता है। सो सो यहाँ पे मैं आ गई। अब मैं यहाँ पे स्कैन करूँगी, क्रॉप वर्ड मुझे मिलता है, अनअप्रोचेबल एरियाज़ की बात मिलती है, या फिर नेचुरल डिज़ास्टर इसकी बात मिलती है। और जब मैं यहाँ पे आई मुझे डायरेक्ट वर्ड मिला एनवायरमेंटल डिज़ास्टर नेचुरल रिसोर्सेज। किसके साथ रिलेटेड वर्ड मिले हैं? सारे एनवायरनमेंट के साथ रिलेटेड वर्ड मिले हैं। तो कोई भी जो टॉक है वो क्रॉप्स की नहीं हुई है, अनअप्रोचेबल एरियाज की बात नहीं हुई है, किसकी हुई है? नेचुरल डिज़ास्टर के, एनवायरनमेंट की टॉक हुई है। तो इसी वजह से जो लास्ट है उसका आंसर हमारा आ जाएगा, वो होगा एफ। तो कौन से टू ऑप्शन एक्स्ट्रा थे? वो थे ए और बी। ठीक है, आपने भी इसी तरीके से करना है, स्कैन करके करना, इजीली हो जाएगा। ठीक है, पहले लोकेशंस को फाइंड आउट कर लेना, उसके बाद जो ऑप्शंस के कीवर्ड है वो मैच करनी है आपने, दैट्स इट, ऐसे ही करना है। आई होप गाइस आपको समझ में आया होगा। तो अगर समझ में आ गया तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। Thank you for watching.